अजीब लगता है जब सिकंदर को महान कहा जाता है Western Words के इतिहासकार उसकी तारीफों के सेकड़ों पूल बानते हैं हमारी दुनिया में Western Words के इतिहासकारों को ही सही मान लिया जाता है वहीं इरान और चीन के इतिहासकार उनकी बातों का खंडन करते हैं Western Words के इतिहासकारों ने यहां तक अपनी किताबों मिलिका है कि Alexander यानि सिकंदर जमी पर अपने पैर रखता था उसे या तो जीत लिया करता था या तो छीन लिया करता था लेकिन आज मैं आपको हिंदुस्तान के एक ऐसे राजा से परिशे करवाऊंगा जिसने Alexander यानि सिकंदर के भी छक्के छोड़वा दिये लेकिन अफसोस की बात ये है कि इस राजा का जिक्र हमारे इतिहास के पन्नों में एक नाम मात्र मिलता है इतना ज्यादा इनसका जिक्र नहीं है उस राजा का नाम था राजा पोरस जिसका सामराज जेलम और चैनाप के बीच में फैला हुआ था जो आज के पंजाब, कश्मीर और पाकिस्तान के कुछ पार्ट में है लेकिन इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि आप मेरे इस चैनल को लाइक करे, शेयर करे, सब्सक्राइब करे ताकि मैं आपके लिए इस तरह और वीडियो बनाऊँ ये कहानी शुरू होती है 4th BCE में मतलब इसा मसीह यानि जीजस क्रिस के जन्म से 400 साल पहले अगर इन्हें आज से जोड़ा जाए तो तकरीबन 2600 साल पहले की बात है फिलिप्स डूतिय या फिलिप्स सेकंड जो मैसेडोनियन अमपायर का राजा था उसके घर में एक बच्चे ने जन्म लिया 30 साल की उम्र में अपने पिटा के गुजर जाने के बाद राजगदी पर विराजमान हुआ 30 साल की उम्र के अंदर अंदर दुनिया के काफी हिस्सों पर अपना दबदबा कायम कर दिया उस वक्त हिंदुस्तान के अंदर मगध अंपायर अपने चरम पर था मगद अम्पायर का छेतर उत्राखन यूपी बिहार में फैला हुआ था मगद अम्पायर में इस वक्त नंदा डाइनस्टी रूल कर रही थी और नंदा डाइनस्टी के लास रूलर का नाम था धनानंद वही धनानंद जिसके कोट में चानक के पंडित थे जब धनानंद ने चानक्य की बेज़दी की थी और उन्हें अपने दर्बार से बाहर फिक दिया था उस वक्त चानक्य ने कसम खाई थी कि मैं धनानंद को नश्तिनाबूत कर दूँगा उसी के बाद से चानक्य ने मौर्य समराज की स्थापना की थी और सबसे पहले मौर्य समराज के राजा थे चंदर गुप्त मौर्य तो सवाल यही आता है जब अलेक्जेंडर ने हिंदुस्तान पर आकरमन किया था तो वो जेलम नदी के पास से ही क्यों वापस लौर गया था उस वक्त तो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सामराजी एक्जिस्ट करता था जिसका नाम था मगद अंपायर वहाँ तक तो अलेक्जेंडर यानि सिकंदर तो पहुझ भी नहीं पाया अंत में अलेक्जेंडर यानि सिकंदर पाकिस्तान के एक शहर तक सशीला तक आप पहुझा जो आज पाकिस्तान में पंजाब का एक इंपॉर्टिन शहर माना जाता है उस वक्त उस राज्य का उस शहर का शाशक अंभी नाम का राजा था जिसने बिना लड़े अलेक्जेंडर के सामने आत्मसमरपन कर दिया अलेक्जेंडर यानि सिकंदर ने राजा पॉरस के पास एक संदेश पहुझाया और उस संदेश में आत्मसमरपन करने की बात कही सिकंदर अपनी सेना को लेकर जहलम नदी के किनारे आ बैट गया लेकिन जहलम को पार किये बिना वो अंदर नहीं आ सकता था सिकंदर की फौज में 7000 से ज्यादा सैनिक उसके विपरित पोरस की फौज में केवल और केवल 25000 सैनिक थे सिकंदर ने अपनी सेना में से तकरीबन 30,000 सैनिकों को लेकर जहलम नदी को पार किया इतिहासकार लिखते हैं जहलम नदी को पार करने के बाद अलेक्जेंडर यानि सिकंदर पुरी तरह से फस गया था मौसम खराब होने के कारण बहुत ज़्यादा बारिश होई और बारिश होने के कारण उसमें बानी बहुत ज़्यादा आ चुका था जब पोरस को ये बात मालूम पड़ी के अलेक्जेंडर यानि सिकंदर ने जहलम नदी को पार कर लिया है तो पोरस ने अपनी एक सैनिकों की तुकडी को अपने बेटे के लीडर्शीप में फाइट करने के लिए आगे भेज दिया जिसमें सबसे ज़्यादा हाथियों की संक्या थी लेकिन अफसोस उसका बेटा ना बस सका इतिहासकार लिखते है अलेक्जेंडर और पोरस के पुत्र के बीच में भहुत धमासान युद्ध हुआ और ये युद्ध एक जहलम नदी के किनारे पर हुआ था इसलिए इस युद्ध को बैटल ओफ हाइडपिस नाम से लिखा गया है इस युद्ध में अलेक्जेंडर की सेना ने पोरस के पुत्र की हत्या कर दी जैसे ही ये खबर पोरस को पता चली पोरस ने अपनी एक तुकड़ी को भेजा और फिर ये फाइड अगेन से स्टार की गई वक्त बीटा गया, पोरस खुद अपनी एक तुकली लेकर अलेक्जेंडर से छेलम के किनारे पहुचा और अलेक्जेंडर से आमने सामने युद्ध किया काफी इतिहासकारों की इस पर अलग-अलग राय है, कोई कहता है कि पोरस को अलेक्जेंडर ने मार गिलाया था कोई कहता है कि पोरस ने अलेक्जेंडर को किद्नाप कर लिया था, सब की अपनी राय है इसमें काफी विवादित पॉइंट से सब इतिहासकार अपना-पना पॉइंट अफ्यू अलग-अलग तरीके से रखते है लेकिन इस युद्ध का अल्ट अगर हम समझे तो हम इस तरह से समझ सकते हैं कि अलेक्जेंडर यहां से वार करने के बाद या बैटल फाइट करने के बाद वापरस अपने राजी ग्रिस चला गया था लेकिन इस बात को हम इस से समझ सकते हैं पोरस से युद्ध करने के बाद अलेक्जेंडर हिंदुस्तान से ग्रिश चला गया था और दो साल बाद मतलब 32 वर्ष की आयू में उसकी मौत हो गई थी। इससे ये साबित होता है कि अलेक्जेंडर ने अगर जेलम को क्रॉस कर लिया था तो वो आगे क्यों नहीं बढ़ा। वो वहाँ से वापस क्यों चला गया क्योंकि उसे महसूस हो गया था मुझे यहाँ पर जीत हासिल नहीं हो सकती। इसलिए हमारे इतिहासकार चीनी और इरानियन इतिहासकार और हिंदुस्तान के इतिहासकार उसके बारे में लिखते हैं कि वह एक महान योद्धा केवल और केवल वेस्टरन वर्ट्स के इतिहासकारों के नजरों में हैं लेकिन हमारी नजरों में बिलकुल नहीं क्योंकि उ